तेनाली राम कुत्ते की दूम सीधी एक दिन राजा कृष्णदेव राय के दर्बार में इस बात पर गर्मागरम बहस हो रही थी कि मनुष्य का स्वभाव बदला जा सकता है या नहीं. कुछ का कहना था कि मनुष्य का स्वभाव बदला जा सकता है. कुछ का विचार था कि ऐसा नहीं हो सकता जैसे कुट्टे की दूम कभी सीधी नहीं हो सकती राजा को एक विनोद सूझा उन्होंने कहा बात यहां पहुची कि अगर कुट्टे की दूम सीधी की जा सकती है तो मनुष्य का स्वभाव भी बदला जा सकता है नहीं तो नहीं बदला जा सकता राजा ने फिर विनोद को आगे बढ़ाने की सोची बोले ठीक है आप लोग यह प्रयत्न करके देखिए राजा ने दस चुने हुए व्यक्तियों को कुट्टे का एक-एक पिल्ला दिलवाया और छे मास के लिए हर मास दस स्वर्ण मुद्राय देना निश्चित किया इन सभी लोगों को कुट्टों की दुम सीधी करने का प्रयत्न करना था इन व्यक्तियों में एक तैनालिराम भी था शेश नौ लोगों ने इन छे महीनों में पिल्लों की दुम सीधी करने की बड़ी कोशिश की एक ने पिल्ले की पूँच के छोर को भारी वजन से दबा दिया ताकि इससे दुम सीधी हो जाए दूसरे ने पिल्ले की दुम को पीतल की एक सीधी नली में डाले रखा तीसरे ने अपने पिल्ले की पूंच सीधी करने के लिए हर रोज पूंच की मालिश करवाई छटे सज्जन कहीं से किसी तांत्रिक को पकड़ लाए जो कई तरह से उटपटांग वाक्य बोलकर और मंत्र पढ़कर इस काम को करने के प्रयत्न में जुटा रहा सात्वे सज्जन ने अपने पिल्ले की शल्य चिकित्सा यानी ओपरेशन करवाया आठवा व्यक्ती पिल्ले को सामने बिठा कर छे मास तक प्रति दिन उसे भाशन देता रहा कि पूंच सीधी रखो भाई, सीधी रखो नवा व्यक्ति पिल्ले को मिठाईया खिलाता रहा कि शायद इससे यहां मान जाए और अपनी पूंच सीधी कर ले पर तैनाले राम पिल्ले को इतना ही खिलाता जितने से वह जीवित रहे उसकी पूंच भी बेजान सी लटक गई जो देखने में सीधी ही जान पड़ती थी छे मास बीट जाने पर राजा ने दसो पिल्लों को दर्बार में उपस्थित करने का आदेश दिया नौ व्यक्तियों ने हट्टे कट्टे और स्वस्थ पिल्ले पेश किये जब पहले पिल्ले की पूंच से वजन हटाया गया तो वह एकदम टेडी होकर उपर उठ गई दूसरी की दूम जब नली में से निकाली गई वह भी उसी समय टेडी हो गई शेश सातों पिल्लों की पूंचे भी टेडी ही थी तैनाली राम ने अपने अध्मरासा पिल्ला राजा के सामने कर दिया उसके सारे अंग धलक रहे थे तैनाली राम बोला महाराज, मैंने कुट्ते की दुम सीधी कर दी है दुष्ट कहीं के, राजा ने कहा बेचारे निरिह पशु पर तुम्हें दया भी नहीं आई तुमने तो इसे भूखा ही मार डाला इसमें तो पूँच हिलाने जितनी शक्ती भी नहीं है महाराज, अगर आपने कहा होता कि इसे अच्छी तरह खिलाया पिलाया जाए तो मैं कोई कसर नहीं छोड़ता स्वभाव भी असल में बदलता नहीं है हाँ, आप उसे काल कोठरी में बंद करके उसे भूखा रखकर उसका स्वभाव मुर्दा बना सकते हैं